हेलो गाइस, कैसे हैं? I hope आप अच्छे होंगे। तो हमेशा की तरह मैं कंटेंट और लेकर के आया हूँ। तो आज का जो हमारा कंटेंट है गाइस कि एक mobile repairing में क्या-क्या टूल की ज़रूरत होती है, कैसे हमें एक अच्छा mobile repairing करना है या नहीं करना है, तो ये कंप्लीट वीडियो है गाइस। तो थोड़ी सी बड़ी हो सकती है, तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा कि मैं फुल डिटेल में बताने वाला हूँ कि एक परफेक्ट mobile repairing के लिए कौन सा टूल यूज़ करना होता है, क्या-क्या टूल हमें यूज़ करना होता है, मैं सारा डिटेल में करने वाला हूँ वीडियो को। तो लास्ट दिन तक देखिएगा जरूर। और आप हमारे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन दबाइए, क्योंकि आप जो नॉर्मली तरीके से तरीके से आप नॉर्मल भी काम कर रहे हैं पर उसी में थोड़ा सा आप एक्सपेंसेस कर देते हैं तो आपको वहाँ पे बहुत ज़्यादा और अच्छा आपको mobile repairing हेल्प होने वाली है। तो चलिए सबसे पहला जो हमारा आता है गाइस यहाँ पे एसएमडी। तो हमारे पास ये हमारा कंप्लीट सेटअप है, जैसा कि मैं आपको यहाँ पे दिखा दूँ दो दो माइक्रोस के साथ, ये आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारा ये कंप्लीट सेटअप है। तो ये हम एक एक चीज़ डिटेल करने वाले हैं गाइस, तो वीडियो को लास्ट दिन तक आप जरूर देखिएगा। तो चलिए सबसे पहले हम आते हैं, सबसे मेन मस्ट होता है mobile repairing में हमारा एसएमडी। तो जैसा कि यहाँ पे देख सकते हैं ये जो हमारा एसएमडी है गाइज, ये है सुगोन कंपनी का। बेसिकली आप यहाँ पे ले सकते हो क्विक फाइव, क्विक पाँच सौ संतावन डी डब्ल्यू प्लस ले सकते हो, ज़्यादा बेटर है। बाकी हमारे पास क्विक का है, तो वो नॉर्मल आप ये इतना एक्सपेंस करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपके पास बजट है तो आप ज़रूर ले सकते हैं। तो फर्स्ट आपको एक एसएमडी की ज़रूरत होती है जो कि एक हज़ार से भी स्टार्ट हो जाती है और आपका बीस हज़ार तक या उससे ऊपर भी जा सकता है गाइस। तो ये हमारे पास सुगोन कंपनी का है एसएमडी फर्स्ट। सेकंड में आपको एक मल्टीमीटर जरूरत पड़ेगी गाइस। तो मल्टीमीटर भी आपका जो मैं स्टार्टिंग बताऊं कि सौ रुपये से भी स्टार्ट हो जाता है गाइस, पर ये जो मल्टीमीटर है गाइस ये हमारे पास सनशाइन का है और बेसिकली ये आपका साढ़े चार सौ या चार सौ के समथिंग में मिल जाता है। आप यहाँ पे जितना महंगा चाहें तो उतना महंगा आप मल्टीमीटर भी यूज़ कर सकते हैं। तो हमारे पास यहाँ पे सनशाइन का मल्टीमीटर है, और भी आप चाहें तो इससे महंगा भी आप अपडेट वर्जन भी ले सकते हैं। एसएमडी की जो क्वालिटी है, ये इसका स्टैंड है और इसका यह देख सकते हैं पाइप नोजल और ये सारी चीज़ें आप यहाँ पे देख सकते हो एसएमडी का ये बाय लुक गाइस। उसके बाद वन, उसके बाद टू, ये मैं बेसिक से लेकर के बता रहा हूँ और एडवांस भी लेकर के आपको बताऊंगा कि क्या-क्या चीज़ें आपको ज़रूरत होती है। थर्ड में गाइस आप देख सकते हैं यहाँ पे डीसी, जो कि डीसी है हमारे पास कोराट का डीसी है, जो कि यहाँ पे चार चैनल होते हैं। जैसा कि आपको यहाँ पे कंप्लीट वीडियो मेरे चैनल में पड़ी हुई है, जा कर के आप वहाँ से भी देख सकते हो। तो थर्ड में एक आपको डीसी की ज़रूरत पड़ेगी। उसके बाद आपको यहाँ पे फोर्थ जो कि मेन है गाइस, आपको यहाँ पे पड़ेगा आयरन की ज़रूरत। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो ये हमारा आयरन है, ये हमारा मैकेनिक आयरन है, जैसा कि आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है गाइस। ये हमारा बीट, जो हमने बीट में माइनस बीट यूज़ कर रहा हूँ, जैसा कि आपको यहाँ पे दिखा दूँ तो ये आप माइनस बीट क्या होता है, यूनिवर्सल हो जाता है, आईसी क्लीनिंग या फिर कहीं पे जंपर करने के लिए तो आपको मिनी माइक्रो चाहिए। तो यहाँ पे आप देख सकते हो गाइस कि ये आपका जो ये चौथी चीज़ की जो मेन हमारा कंसेप्ट है आयरन। आयरन मैं आपको दिखाना चाहूँगा आयरन जो आप आयरन पे पहले काम करते थे गाइस, यहाँ पे भी आप काम कर सकते हो। ये आपका ढाई तीन सौ रुपये में आ जाएगा और ये आपका सौ रुपये के बीच में आ जाएगा। तो काम हमारा इससे भी होता है गाइस, ऐसा नहीं है कि काम हमारा नहीं हो पाएगा।
पर बेसिकली अगर आप उसमें थोड़ा सा पैसा खर्चा करते हैं तो आपका लुक और काम यहाँ पे करने वाला है। इसका जो मॉडल है गाइज मैं बता दूंगा टी ट्वेल्व प्रो, यहाँ पे आप टी ट्वेल्व प्रो देख सकते हैं गाइज, मैकेनिक का ये है आयरन। तो ये हमारा जो ये चार चीज़ था गाइज, तो ये चार चीज़ों से आप अपना काम तो चालू कर सकते हैं। बेसिकली ये जो हमारा मेन होता है, अब आप चाहें तो यहाँ पे पैंतालीस सौ रुपये का एस एम डी, आप जो मैंने क्यों पाँच सौ सत्तावन डी डब्ल्यू प्लस बताया यहाँ पे, आप ये कुराट ये भी समथिंग आपका पाँच हज़ार या पैंतालीस सौ के समथिंग होगा। उसके बाद ये जो आयरन है ये आपका दो हज़ार से पच्चीस सौ के बीच में ये आयरन आ जाता है आपको, क्योंकि और आपका मल्टीमीटर, ये मल्टीमीटर साढ़े चार सौ। तो मैं यहाँ पे प्राइस के साथ सारे टूल के साथ आप मेंशन यहाँ पे कर रहा हूँ। तो ये चार चीज़ें जो गाइज आपको यहाँ पे जो चार चीज़ें लेनी है, ये बेसिकली हर एक रिपेयरिंग जो भी करते हैं उनको ये बेसिकली ज़रूरत होती ही होती है गाइज। उसके अलावा मैं सारा चीज टूल के बारे में भी यहाँ पे बताने वाला हूँ। अब यहाँ पे देख सकते हो कि एक पीसीबी स्टैंड, तो पीसीबी स्टैंड भी जो आप मार्केट में लेते हैं सौ रुपये का भी पीसीबी स्टैंड आ जाता है। अब ये जो पीसीबी स्टैंड है ये अप्रॉक्स ग्यारह सौ से पंद्रह सौ, सोलह सौ के बीच में आता है गाइस। तो ये हमारा देख सकते हैं यहाँ पे मैकेनिक का भी ये पीसीबी है, जैसा कि आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा ये पीसीबी स्टैंड, जिसमें आपको आईसी क्लीनिंग, पीसीबी स्टैंड, ये सारे कुछ यहाँ पे देखने को मिल जाता है। सेकंड आप देख रहे हैं रोजन, जो कि आप इसको जानते ही हैं या फिर नहीं जानते हैं, ये बहुत काम आता है हमारे टेक्निकल लाइफ में। यहाँ पे देख सकते हैं ये रोजन है गाइस। उसके बाद ट्वीज़र, ट्वीज़र की आवश्यकता पड़ती है, ये आपको दस बीस रुपये से मिल जाता है और पाँच सात सौ रुपये, आठ सौ रुपये भी आता है ई एस डी ट्वीज़र। उसके बाद यहाँ पे दो स्क्रैपर आपको दिखाई दे रहे हैं, जिसमें आपको ग्लू कटिंग और आईसी निकालने का जो डुअल टेकर होता है या फिर पेस्टेड आईसी होती है उसको निकालने का काम में आता है। उसके बाद एक, एक यहाँ पे देख सकते हैं चार नंबर की ब्लेड, ये मैं आपको एकदम जेन्युइन बता रहा हूँ जिसमें आपका परफेक्ट तरीके से काम होता है। फिर आपको ये ब्रश, जैसे आप डुअल टेकर या फिर किसी भी पीसीबी को क्लीन कर रहे हैं तो ये आपको ब्रश में काम आने वाला है। ये जो ब्रश आप नॉर्मल दस रुपये बीस रुपये वाला भी ब्रश आप यूज़ कर सकते हो ओवरऑल। ये आप देख सकते हैं डिसोल्डर वायर जो गुडविक आप कंपनी का लीजिएगा, यहाँ पे मैकेनिक का भी बेस्ट है, पर गुडविक अगर मिलता है तो गुडविक जरूर लीजिएगा। तो ये आपका डिसोल्डर वायर गाइस। उसके बाद ये आपका जो पीपीटी है, मैंने दो क्वालिटी का पीपीटी रखा हुआ है, एक आप देख लेंगे एक सौ तिरासी और एक आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा वन थर्टी एट। तो ये दो पीपीटी आपको यूज़ करना है आईसी रिबॉलिंग और भी हार्डवेयर से रिलेटेड। अब हम नेक्स्ट आते हैं गाइस, तो इसके बाद आपको एक कटर जो कि बहुत काम में आता है, जैसे सील्ड काटना हो या फिर जो भी any all in one purchase में आपका यहाँ पे आ जाता है। उसके बाद करें हम फ्लक्स की, तो फ्लक्स आप नॉर्मल भी यूज़ कर सकते हैं और इससे अच्छा भी आप यूज़ कर सकते हैं गाइस। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पे। और मैं आपको नेक्स्ट आऊँ तो आपको यूनिवर्सल एक्सटेंसल तो ज़रूर रखना है। बाकी हर एक मॉडल के यहाँ पे एक्सटेंसल आते हैं गाइस, पर आप यूनिवर्सल भी ले लेते हैं तो आपका मैं सिक्सटी या एट्टी परसेंट आपका काम यहाँ पे हो जाता है। उसके बाद माइक्रो जंपरिंग करने के लिए इसको बोलते हैं यूबी ग्लू, यहाँ पे आप देख सकते हैं यूबी ग्लू यहाँ पे बोल सकते हैं इसको, ये देख लीजिए मैकेनिक का है। और उसके बाद यूबी ग्लू के बाद यूबी लाइट भी आती है गाइस, तो ये आप देख सकते हैं यूवी लाइट। तो ये बेसिकली अगर आपके पास इतना सारा टूल है, अगर आप इतना सारा टूल ले लेते हो गाइस, तो आपका यहाँ पे हंड्रेड एंड टेन परसेंट बहुत स्मार्ट तरीके से काम होने वाला है। बाकी आप इसमें ऐसा नहीं कि बहुत महंगा लेने की ज़रूरत है, नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है गाइस। और जो आपको लास्ट यहाँ पे बचा है डीसी का केबल, यहाँ पे आप देख सकते हैं एंड्रॉयड बूट केबल। यहाँ पे मैंने आप मैकेनिक का ले लीजिएगा, ज़्यादा बेटर होगा। यहाँ पे मैंने मैकेनिक का यूज़ किया हुआ है, जैसा कि आप देख सकते हैं। सनसाइन का भी है, दोनों ही यहाँ पे बूट केबल यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं। यहाँ पे सनसाइन का भी है और यहाँ पे मैकेनिक का भी है गाइस। तो ये कंप्लीट वीडियो आपके लिए था, एक छोटा सा वीडियो कि एक मोबाइल टेक्नीशियंस को क्या-क्या परफेक्ट तरीके से टूल की आवश्यकता होती है। अब लास्ट में एडवांस की बात करें तो एडवांस में ये सारी चीज़ें आ जाती हैं जब इसमें ग्लू आप काम करते हैं पेस्टेड आईसी के ऊपर। अब एडवांस की अगर हम बात करें तो माइक्रोस्कोप, तो माइक्रोस्कोप की अगर हम बात करें तो यहाँ पे ये विदाउट कैमरा है, मतलब यहाँ पे कोई भी कैमरा ऑप्शन नहीं आता है। अगर हम इधर आए गाइस तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे आपको कैमरा ऑप्शन दिखाई दे जाता है, मतलब आप इसमें कैमरा लगा सकते हैं। ये दो दो माइक्रोस्कोप हम यहाँ पे आपको दिखा रहे हैं। बाकी पीसीबी स्टैंड जो मैंने बात की थी कि ये पीसीबी स्टैंड आप हल्का भी ले सकते हो, ढाई सौ से चार सौ के बीच में आ जाता है, और एक नॉर्मल ब्रश आप यूज़ कर सकते हैं। बाकी ये क्लॉथ आपको पता ही है क्लीनिंग के टाइम पे, और हमारा ये बोतल, थिनर बोतल। तो गाइज ये जो था कंप्लीट सेटअप मैंने आपको यहाँ पे दिखाया अपना ये कंप्लीट सेटअप। तो गाइज कैसा लगा ये कम, आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, क्योंकि मैं ऐसे वीडियोस लेकर के आता रहता हूँ गाइज आपके लिए। तो ये मैंने पर्टिकुलर आपका परफेक्ट कि एक मोबाइल टेक्नीशियन को क्या-क्या चीज़ें ज़रूरत होती है, तो ये मैंने हमने सारा कवर करने की कोशिश किया गाइज। तो ये हमारा था फाइनल सेटअप गाइज, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो ये हमारा था फाइनल सेटअप, ये हमारा कंप्लीट सेटअप ये आपने यहाँ पे देखा गाइज। तो वीडियो को लास्ट तक देखा तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि वीडियो आपको कैसा लगा। ये आप अगर रखते हो तो आपको मोबाइल रिपेयरिंग करने में बहुत हेल्पफुल होने वाला है। थैंक यू सो मच, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो लाइक सब्सक्राइब शेयर करना ना भूलें। Thank you so much.